प्रदेश सरकार में कारागार एवं होमगाड राज्यमंत्री स्वतंत्र प्रभार बनने के बाद धरमवीर प्रजापती पहली बार आगरा पहुंचे आग्रा पहुंचते ही पार्टी कारेकर्ताओं ने गरम जोशी के साथ होमगाड राजमंतरी का भव्य स्वागत किया प्रदे सरकार में कारागार एम होंगार रांचे मंत्री सुरतंद प्रभाद बनने के बाद गुरुबार को पहली वार ताज नगरी आगरा पहुँचे धरमवीर प्रजापती की पार्टी कारिकरताओं द्वारा फूल मालाओं से जोरदार स्वागत किया गया डोल नगारों के साथ आगरा की सीमा पर धरमवीर प्रजापती का काफिला पहुचा तो पार्टी कारिकरताओं का हुजुम उमड़ पड़ा रामबाग बाटरवक्स पर भी पार्टी के कारिकरताओं द्वारा गर्म जोसी से उनका स्वागत किया गया इस दोरान बुल्डोजर पर चड़कर पुश्पु वर्षा भी की गई राजिमंत्री धरमवीर प्रजापती का काफिला सुल्तान गंच की पुलिया भगवान टौकिच हरी परवत राजा की मंडी रावली होते हुए प्रतापुरा चौराई पर जाकर संपन हुआ जिसके बाद वे अपने निज आवास पर पहुँचे बाद में कारागार एवं होमगार राजिमंत्री सुतंद्र प्रभार ने पत्रकारों से वार्ता करते हुए कहा की जहासी ललितपूर प्रयागराज फुरोजावास सहीद आज हर जनपद में जनता का प्यार मुझे मिल गई थी जो कल आगरा मेरे साथ आने के लिए और लखनवुसे हम चले हैं कोई कट ऐसा एक्प्रिशिवेकर नहीं मिला तो मैं आभात बेक्त कुनूँ आपके माध्यम से उन जनता का और आम कारकरता हूं का कड़ी धूप में खड़े इंतियार कर रहे थे स्वागत के लिए मैं उनका हरदय से अब बादन करता हूं पिछले कारकाल में जब मंत्री बने थे तो समय कम था इस बार मानिये मुक्मंत्री जी ने पूरा समय दिया है और पांच साल का अबसर हम लोगों को काम करने का मिलेगा जो बहतर हो इसका पिछले 5 साल के कारकाल से सबार बहतर करके कारागार एवं होमगार राज्य मंत्री धरमवीर प्रजापती ने कहा कि मुक्य मंत्री योगी आधितनाथ के नेत्रतों में 5 साल काम करने का अवसर मिला है और पिछले कारे काल से बहतर कारे किया जाएगा पिछले 5 साल की योगी आधितनाथ की सरकार में बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है जिसको और आगे बढ़ाया जाएगा इसके साथ ही उन्होंने कहा कि होमगार के लिए बहुत जल अच्छा देखने को मिलेगा प्रात दरपन न्यूस के लिए आगरा से सज्जन सागर की रिपोर्ट